मुझे रिक्वेस्ट आया था कि मैं इनकी इस वीडियो पे रेक्ट करूँ और हम लोग इस वीडियो में देखने जा रहे हैं कि मुस्तफा हानिप ने मस्जित नबवी में जाके इफ्तियार किया और रमदान मदिना इफ्तियार इन मस्जित नबवी दे वन मुस्तफा हानिप ये है पूरा टाइटल इस वीडियो का इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि मुस्तफा हानिप का एक्सपिरिंस कैसा रहा मजजित नवेवी में इत्यार का जल्द तैबा बुला सबस गुंबद दिखा जल्द तैबा बुला सबस गुंबद दिखा मैं भी कहूं फिर मैं मदीने चला मैं मदीने चला मैं मदीने चला मैं मदीने चला फिर करम हो गया मैं मदीने चला मेरे आका कदर होगा पेशे नजर मेरे आका कदर होगा पेशे नजर और चाहिए क्या मैं मदीने चला और चाहिए क्या मैं मदीने चला असलाम अलेकुम और वेल्कम बैक तो माई यूट्यूब चनल अमीद है आप लोग ठीक होंगे खेरियस होंगे रमजान का मुबारक महीना चल रहा है और आज साथ तारीक है साथ एपरिल और मैं यहां दुबई से मदीना जा रहा हूँ एक मेरी तो हमेशा से जिन्दगी पर की खौइश यह है कि लापाक बार बार मका मदीना के हाजरी करवाता रहे और जब से कोवेट आया था 2019 में आखरी बार हाजरी होई थी और इसके बाद से अब तक हाजरी नहीं होई थी तो मैं बड़ा जो है न वो इमोशनल हो गया हूँ क्योंके अभी जो है वो मेरी फ्लाइट है और मैं जा रहा हूँ यहां से बस रेडी हो गया हूँ और आप लोगो अपने साथ लेके चलूँगा इंशालला और आप लोग भी देखेंगे के रमजान की रोना के मैंने आज तक रमजान में ना उम्रा किया है ना मक्का मदीना देखा है मैंने तो अब इंशालला लापाक ने यह खौईश पूरी कर दी है आप लोगों के लिए भी मैं दुआ करता हूँ अब लोगों के लिए भी दुआ करता हूँ कि लबाक आप लोगों को भी इस हाजरी का मुका दे और बार बार अपने घर बलाए जो लोग खौईश रखते हैं तरबते हैं वापे जाने के लिए लबाक सब की खौईश पूरी करे और मेरे साथ रहीएगा इस सफर के अंदर और मैं बहुत खुश हूँ एक तो मेरी अपनी एकसाइटमेंट है कि अलाबाग ने मुझे वजबाब बना दी और मैं जा रहा हूँ इन्शाला और मेरा जो सफर होगा उसके अंदर मैं आप लोगो भी अपने साथ रखना चाहता हूँ तो इन्शाला चलते हैं एरपुट की तरफ यह है चैक-इन एरिया यहां से हम चैक-इन करें अच्छा लास्ट टाइम हम जो है ना अवने क्या किया था कि सामने जो है उनोंने सेल्फ चैक-न भी बनादी है साथ एसके अधर आप ज़ए रखना आप जो है वो खुदी मशिन बड़े रालें और वही से मशिन जो है आपका लगज जो है वो एकसेप कर लगई है ठीक है ना यह है, सही है, लेकिन लास्ट टेम हमारे जो लागिज था था, इसकी कैलकुलेशन में बड़ाई प्राब्लम हो गया था, तो अभी हम लोग मैनुल चेक इन की तरफ ही जा रहे हैं, यह बोर्डिंग पास भी कितना प्यारा लग रहा है, क्यूंके इसके उपर मदीना अभी फ्लाइट में सब को यह डिस्रिब्यूट किया, रमादान करीम इसके उपर लिखा हुए है, क्योंके जाहरे सब का रूजा होता है, और इन्हों ने यह शायद इफ्तार बॉक्स बनाया हुए, हम तो इसे इन्शालला हाज मस्जिद नभी के अंदर जो है, वो इफ्त हज्रत महम्मद के शहर में खुशामदीद, बाई इमिग्रेशन के बाद लगे जाने में बहुत लेट हो गया और अब तक्रीम पंदरह से बीस मिनट बागी है, इफ्तार में और कोशिश ही है कि हरम में हमें इफ्तार मिल जाए, यहां पर यह खजूर हो गया है, डिस्रिब सुष्ट बाए है नहीं पहँच्पाई है, देख सुपान देख सामने, मे나रे नजर आ इफ्तार हो गया हरम ब vaz all my life rather आभ गूर ले, बिस्मिल्ल्हारीयन रही है बाई हरम जो है वो पहुंच गए हैं अलहम दिल्ला ये देखें मस्जिद नभी शरीफ में अंटर होने जा रहे हैं अलहम दिल्ला देखें एक और बार बुलावा आ गया और हम पहुंच गए फाइनली माशालला जितना शुकर अदा गिया जाए कम है दोर नमबर 329 बिस्मिल्ला रहम रहीम लुम्म अफ्ता लियु बाबा ये देखें सुभान अलला सुभान अलला सुभान अलला माशालला रौनक देखें या अगी अब रमजान इंशालला आपको जो है वह हम यहां पे दिखाएंगे और लोग बाहर बैठे में ये देखें इफ्तारी का मनजर ये एमरिट्स में जो हमें बॉक्स मिला था इफ्तार बॉक्स इसमें होगी खजूर वगरा बिच खुबज है ये देखें ये देखें स्पाइटिंग के अंदर जो है वो खजूर माशालला फाइनली हरम के अंदर जो है वो खजूर का रहे है तेखें मगरिब की नमाज हमने बढ़ ली थी पर हम होटल चले गए थे और अब जो है वो तरावी चल रही है यहां पर बहुत प्यास लग रही थी मैं पानी पीने के लिए आयों मैंने सोचा कि आपको एक जड़ा को एक लुग दिखाओं यहां पर तरावी का जो मनज़र है वो मैं आपको दिखाना चाहरा था यह देखें मतलब मस्जिद के अं और अब बस मैं पानी प्योंगा इसका फिर हम तरावी के बाद ही जो है ना कंटीन्यू करेंगे इंशाल्ला असलाम अलेकुम कैसे हैं भाई अलहम दोल्ला हम ने जो है वो तरावी बढ़ ली है और इमरान भाई जिनका मैं आपको पहला सीन दिखा है यह इमरान भाई है ठ सब्सक्रावी करें और कोई इनसान यहां पर इन्हां पर काम करने के लिए और उसके कुल हो उतना पता तो रहा है वो लोगों को यहां पर फेसिपिरिेंस और आई को यहां पर नोग एपर घर कोई ए रोममेट है ख्ब makeup होती है जहां-जहां ज़ौप की मूम्मेंट इह चे तो इम्रान भाई से दमाम में मुलाकात हुई थी और मैं उसको घर देख रहा था सब्सक्राइब रहें उन्हें आएएजियाएा था खायते थी यहाँ नियुक्त अनुमा, खिर अब फलाइब रहे हैं je देर्भी भी मेरा ननी को माक्री मेरा आरह गड़ा है। मैं अराई भाही का विरल यहां भाही मेरा विरल अभाही बास्तुर। हमिन्じस्टाई आपे प्मदा करते हैं Almighty क्यों अधियं है कि यहां आज देखा लढ़ भाही मतलब होनरा ह भाही है कि तो तो इसलिए अभी प्रॉपर मतलब अटायर के अंदर आप मुझे नहीं देख रहे हैं उसी ड्रेसिंग अंदर देख रहे हैं जिस तरह आप लोग मुझे देखते रहते हैं तो कल से इन्शाला हम आपको मदीने का सब को जितना हो सकेगा जितने दिन मैं यहां पर हूँ अच्छे से एक्सप्लोर कर वाँगा इन्शाला जो मज़िद अभी में अभी जो है वह बहुत ज्यादा रश है लेकिन हम कोशिश करेंगे अलबैक से फ्री होने के बाद तब अम्रे के सफर के वाले से एक और बड़ी इंपॉर्टन चीज में आपको बताता हूं कि यह जो मेरा पूरा सफर है मतलब जो अम्रे का है यह स्पॉंसर्ड है और बिसिकली सबसे बड़ी बात तो यह है कि अल्ला पाक ने नसीब में लिखा था बुलावत था तो मैं आ आग देखे हैं और शिकली सबस्घाव जो कांचा시बर द कर बाकान में दोर्टन चीज अवचा सवर्स पान दोर्टन चीजा तो यह थिये आपको यह रिखा तो में आतरो में इस अज्रतिन एमट प faculty में में खेस्जा़ा हैं है यह बात शक्रहा था हैं कि को उन्होंने वह छे हम बाइ आप लोग यह देखें यह अलबैक के बाहर रश कितना ज्यादा है मुझे लग रहा है कि हम नहीं ले सकते हैं आज तो कल ही कुछ सेट अप करना पड़ेगा चेक करें आप सिफ अंदर की लाइने अलग हैं और बाहर की लाइने आप यह चेक कर लें इहां से यहां तक कैसे हैं बाहीं भाई खेसे करें आप माशाललह उह व्यचाला पउनिया तो आगे आप अजए आगे डिद्स debating माशाला है कि लग यह लेक वह तर तक अब्हाइने में अलबैक अाय दोशाद्स आप दो अब आज हम कुछ और कहा लेते हैं भाई अभी अभी मैं अपने होटल के कमरे में आया हूँ और माशाला यह देखें यह जिनकी में बात करा था जिन्हों ने जो है वो यहां पे दावत दिये मदीने में और उम्रे के वाले से तो इन्होंने जो है वो आज का यह खाना इसेप्शन पर यह भीजवा दिया था बोला मदीने की बेस्ट अजवा जो है वो आपको मैंने भीजवाई है ठीक है यह आप देख सकते हैं पहले हम देखते हैं खुद भी और आपको भी दिखाते हैं माशाला यह देखें करीब से दिखाएं इसकी जो साइज है ना और ज बहुत स्वीट होती है और बहुत मज़दार खजूर होती है और बागी इसके इलावा जो है इन्होंने खाना बिजवाया है यह शायद मंदी टाइप कर कुछ सीन लग रहा है और गर्मा गरम है इसको ओपन करके दिखाते हैं यह अरब लोगों की हॉस्पिटालिटी है अरभाम का लोगों और बाग तो यह सभी किन नाशपँ है और तो कि स्थ्स देडाण यह दो मतले हैं दो आपक इंडिया न्याग अगरी खुशनफ हैं मतला सेब लेक्स नाशपटी का आपकेट साम में टांस पंपने कायब इननी जो वह एक और काइंड मौझूद यह देखें ग्रीड अपल तो माशहाललह जजा करळल्ला खेर आप वीडियो देख रहे होंगे तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया और यह देखें अजभा गजो एब एक और फाकेट यह मौझूद है ठीक है लेकिन जो बेस्ट कॉ अब मैं आजवा कहूंगा अचा भाई इसका जो है ना अभी कंफर्म नहीं हो पारा कि यह मंदी है नहीं क्यूंकर मंदी में नॉर्मली जो है वो चिकन का बड़ा पीस ओपर पड़ा होता है ठीके ना इसमें चिकन है बड़े बड़े पीसे हैं लेकिन साइड में तो यहां प अब से इसको थोड़ी ऑल्टरेशन की जाती है और स्पाइसी बनाया जाता है आज यह चावल खा गया है बहुत पुरानी यादे ताज़ा हो गई है जब मैं साओधिया में काम किया करता था और जब नया नहीं आया था तो यह चावल मेंने काफी खाया है तो आज यह यह और यह देखें और अब देखें फाइनली जो है वो में मस्धित नवी में एंटर होने जा रहा हूं पहले रेश्ट बहुत जादा था तरहारी की टाइम पर तो इसलिए मौगा नहीं मिला था और अब हम लोग अंदर जा रहे हैं बिस्मिल्ला रख्मान रख्मान रहीम सु जाए यह देखें यहां पर जाए बिस्मिल्ला रख्मान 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 रख्म वरॉब जो आपको इसलाइड है पुरा आपको झापम हम बाहने पुराइड बैarmic returning पूरा स्लाइड है और पूरा स्छिड ऊजाता है उत्लिए आपके यह को करते हैं बन उनधा उर पर था दicular अजर मेंगार एंगारी और शाम में तैन करहा दों मुलुजाता है यह बहुत जबर्दस इंफरास्ट्रक्ट्ट्रक्ट्रा है माशाओला क्या खुशनसीबी है यहां पे लोगों की जो इस वक्त है रम्दान के महीने में आपे बेठे वे हैं इबादत कर रहे हैं अबादत में मसूफ हैं कुरान पाक पढ़ रहे हैं दुआएं कर रहे हैं अम्रे का हमने पैकेज लिया पूरा यह अमने नूरे कॉसर से लिया जब मुझे कंफर्म होगी है कि अब अम्रे की ताहरी करनी है इंशाहला तो फिर मैंने सोचा कि किसी ऐसे ट्रैवल एजेंट को ढूने जहां की सर्विस्स थोड़ी सी रिलाइबल हो और जो है ना सुकून हो जाए तोड़ा सा तो नूरे कॉसर से बात की और नूरे कॉसर वालों ने यह सारा जो वारे ट्रैवल है उम्रे का यह अरेंज किया क्योंकि जो भी रिलीजिस ट्रिप होते हैं इसके बड़े स्पेशिलाइज़ हैं मैंने सोचा मैं फ़र्स्ट वीडियो जाए ना विल्कुल कदमें शरीफएन के पास जा करूंगा इंशालला ताकि आप लोगों को भी यह मनज़र दिखा सको और अभी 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 अच्छ दिखा पर करेंगे तो अब भी तो बहुत ही अच्छा लगा मुस्तफा नेव का एक्सपीरिंस देखके कि उन्होंने कितना इंज्वाई किया अफ्तियार और अब एक फलाइट में वह लोग इस थिरिश्वारी के लिए कुछ डिस्ट्रिबूट कर रहे थे पिर अगर आप अपना रोजा खुल सके और एक चीज और थी इसमें मुस्तफा हानी जब कार में थे और वो मस्तित नभवी जा ही रहे थे और इस आर का टाइम हो गया था तो उन्होंने एक बिस्कित लेके खाया था बिस्कित था मुझे तो बिस्कित जैसा ही लगा कि उन्होंने बिस्कित खाके अपना रोजा खुला था बट यहां तक मैंने सुना है बोलते हैं कि जब रोजा खुला जाता है तो चार खजूरों के साथ खुला जाता है खजूर ख तहस्त करने दो रही हो संदो तो फंघ मता लिए पाथ नहीं फिंप आहिए किवाखी खुझुर के साथ महुआ रोजर आ Greek reaction को आप नहीं अरह चाहिए यह बता नहीं है उसी से खोलना चाहिए यह किस से आप लोग प्लीज मुझे कॉमेंट जरूर करके बताईए कि कैसे रोजा खोलना चाहिए वाकि यह एक्सपीरियंस तो वाकि बहुत अच्छा है हानी जी का और यह हर इंसान का खाब होता है कि वह सी मुस्लिम लोगों का तो तो मैं वहां नहीं अंत्र कर सकती हूँ बट अटलिस जो जा सकते हैं तो और इस पार्क महिने में जाके यह आए तो बहुत ही अच्छा लगता है लोगों को इतने सारे लोग साथ में इस्तियारी करेंगे साथ में मॉर्निंग के टाइम पे भी लोग जाते होंगे उस टाइ कॉमेंट कीजिए बताइए मुझे वैसे मुझे पता है कभी कभी होता है कि सदनली कुछ चीजे हमारे मायन में नहीं आती तो अभी मेरे साथ वही हो रहा है कि एकदम से मेरे मायन में आने जाकी इस्तियार पता नहीं मॉर्निंग माले खाने को कुछ तो बहुत ही अच्छा होता है कि आपके जाने का ड्रीम होता है इसी पाक जगा पर वहां पर आपको इस पाक महिन चाने का मुझा मिल जाये तो बहुत ही अच्छा लगता विडियो शूट कर सकते हो कि कहां पर क्या है जो मैंने देखा है जो भी बहुत फेमस जगा होती है spiritual places mostly तो वहां पर आपको अंदर एंट्री के टाइम पर आपका कैमरा बहर ले लिया जाता है आपको बहर सारे अपने मुवाइल फोन्स आपका अगर आपके पास कोई कैमरा है वह सब आपको बहर ही देखे जाना परता है आप अंदर उनके साथ में एंट्री नहीं कर सकते जो करो हैं लोगों होती है कि आप अंदर जो वीडियो शूट नहीं कर सकते नदर क्या फोटो क्लिक नहीं कर सकते इससे नविछ में मैंने देखा कि ऐसे पहले वाली माले लिए दिन्वीड देखें कि वहqual पूरा शूट करते है और लोगों आप लोग अपना मुवाइल या जो भी कैमरा यूज कर रहे हैं आप कर सकते हो आप तो यह बहुत अच्छी चीज है तर्वाइस हमेशा मन में रहता है कि काश हम मतब जब हम इतनी अच्छी जगह गए जो कि हमारा ड्रीम था कि हम लोगो हाँ पे जाएं वहां जाके हम लोग कि कई लोग वहीं पे प्रोपरली हर जगह जाते हैं और अपनी वीडियो शूट करते हैं और डालते हैं यह बहुत अच्छी बात है अगर आप लोगों को भी यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए आप लोग हमीशा को लाइक करना या चैनल को सब्सक्राइब करना जिससे मुझे थोड़ा सा अच्छा नहीं फील होता और सब्सक्राइब करेंगे तो उसके साथ में छोटा सा पैल आइकन भी आता है उसको भी प्रेस कर दीजिए उससे मेरी नेक्स वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल ज